नमस्कार, मेरा नम डॉक्टर इतेश खटवानी है, मैं नायरायना मल्टी स्पेशलिटी होस्पिटल एमदाबाद में कंसल्डेंट मेडिकल उंकोलोजिस्ट और हमेटलोजिस्ट हूँ, अर्थात कैंसर स्पेशलिस्ट हूँ, आज हम COVID-19 महामारी और कैंसर के बारे में बात क करने जा रहे हैं, जैसे कि हम सब जानते हैं कि महामारी का कहर पिछले 5-6 मेने से लगातार जारी है, लेकिन इस महामारी के दौरान, कैंसर के मरीज और उनके में काफी प्रस्न और काफी दूविदाएं रहती है, तो आज हम उन प्रस्न और दूविदाओं को सुल जाने का प्रयात न करेंगे, कैंसर के जादतर मरीजों में ये प्रस्न रहता है कि क्या मुझे भी महामारी होने की संभावना है, इसके लिए मैं ऐसा कहना जाओंगा कि महामारी का संभावना हर किसी को है, चाहे कैंसर हो या ना हो, लेकिन कैंसर के कुछ ऐसे मरीज होते हैं, जिनमे महामारी का रूप गंबिर रूप से देखा जा सकता है जिनने सीवियर डीजीज हो सकती है वैसे मरीज हैं ब्लड कैंसर के मरीज लंग कैंसर अर्थात फेफ़रों के कैंसर के मरीज ऐसे मरीज जो कीमोथरेपी ले रहे हैं आप इछले तीन मेने पके अंदर कीमोथरेपी ले चुके है और बोन मेरो ट्रांस्परांट के मरीज कैंसर के कुछ ऐसे मरीज होंगे जिनका निदान हाली में हुआ होगा और उनके मन में यह प्रस्न होगा यह दुविदा होगी कि क्या मुझे कैंसर का इलाज अभी शुरू करना चाहिए या कुछ विलम कर सकता हूँ देखिए कैंसर अपनी गती से बढ़ने वाला है महामारी हो या ना हो और कोई चीज हो या ना हो अगर कैंसर का इलाज नहीं हुआ तो कैंसर अपनी गती से बढ़ेगा और सरीट के दूसरे अंगों में फैलेगा तो क्रिपा करके अपने कैंसर का इलाज अपने ऑंकोलोजी से डिसकस करके जल्द ही जल चालू कीजिए cancer का ilaj cancer के प्रकार और cancer के stage पर निर्वर करता है हाँ कुछ ऐसे cancer के प्रकार है जिसमें हम थोड़ा wait करके treatment चालू कर सकते हैं जैसे कि selected case of prostate cancer या CRL याने एक तरह का blood cancer लेकिन ये decision आपको अपने treating doctor याने oncologist के साथ discuss करने के बाद ही लेना चाहिए cancer के कुछ ऐसे मरीज होंगे जिनका treatment चल रहा होगा chemotherapy या radiotherapy चल रहा होगा और उनके मन में या दूविदा होगी कि क्या मैं अपनी treatment जारी रखूं या बीच में gap करूं या की treatment बंद कर दूं जैसे मैं आपको पहले बोला कि cancer का treatment time पे होना चाहिए cancer का ilaj जितने जल्दी stage में और जितना शुरुवात में हो उतना ही result अच्छा मिलता है तो क्रिपया करके अपने cancer की treatment बंद करना नहीं चाहिए कुछ ऐसे cancer के प्रकार हैं जिसमें हम chemotherapy के injection की जगा गोलिया दे सकते हैं मरीज को और कुछ ऐसे cancer के प्रकार भी है जिसमें chemotherapy free interval याने break भी दिया जा सकता है लेकिन यह decision आपके treating doctor यानि oncologist के साथ discuss करने के बाद ही लेना चाहिए cancer के कुछ ऐसे मरीज होंगे जिनका treatment खतम हो चुका होगा और regular follow up visit के लिए oncologist या doctor के पास जाते होंगे तो मैं आपसे यह कहूँगा कि आप tele consultation या video consultation के द्वारा अपने doctor से बात कर सकते हैं follow up visits ज्यादा तर cases में emergency नहीं रहती है ज़रुत पढ़ने पर ही अपने doctor से in person consultation करें अगर आपका treatment खतम हो चुका है cancer के मरीजों में या उनके latest में यह प्रस्ण हमेशा रहता है कि महामारी से बचने के लिए हमें क्या उपाय करने चाहिए महामारी से बचने के लिए जैसे के government की भी सूचनाई हैं जितना हो सके अपने घर पर ही रहिए जरुत पढ़ने पर ही घर से बाहर निकलिए या treatment के लिए घर से बाहर निकलिए घर में मास्क पहनने की कोई आवश सकता नहीं है लेकिन हाँ घर से बाहर निकलें तो आवशे मास्क पहनें सोचल डिस्टेंसिंग का पालन करें डेड से दो मिटर का डिस्टेंस बनाय रखें सामने वाले आदमी से सैनिटाइजर का उपयोग करें हैंड हाइजिन मेंटेंड करें अच्छे से हाथ दोईए कम से कम 20 सेकेंड आलकोहलिक सैनिटाइजर से हाथ साफ करिए और अपनी इम्मुनिटी यानि रोगपति का रख शक्ती मेंटेंड रखिए काफी लोगों में यह प्रस्ण होता है कि मैं क्या अपनी इम्मुनिटी बढ़ाने के लिए दवाई या कोई इंजेक्शन का सेवन करूँ मेरे असाब से अपनी इम्मुनिटी या रोगपति का शक्ती बढ़ाने के लिए कोई दवाई या टोनिक का सेवन करने की आवेशक्ता नहीं है पॉस्तिक आहर लीजिए ज्यादा तर प्रोटीन युक्त आहर लीजिए अच्छे से पानी का सेवन कीजिए हरी सब्सक्राइब कीजिए शरीर को सूठ उस तरह से व्यायम कीजिए योगा वगेर कर सकते हैं और ह कि दो तरहिती हमेशा स्ट्रेस्क्री रहे कुछ रही है अधे देखिये यह से अपने को पता है कि मया मारी के वत चल रहा है मा मारी कुछ त्याइम में बीच जाएगी तो आए हम सब मिलके मामारी और कैंसर का सामना करें और हाथ मिला कर इस मामारी और कैंसर के अगेंस लड़ाई-लड़े तेंक यू